नेप्चुन हमारे सोलर स्टिस्टम का आठमा ग्रह है जो हमारे संसे 4.495 बिलियन किलोमेटर की दूरी पर है इस दूरी के कारण नेप्चुन तक हमारे सं की बहुत कम रोश्नी पहुँच पाती है जिससे नेप्चुन पर काफी extreme active weather बन जाता है जो नेप्चुन के average temperature को बहुत कम कर देता है Neptune का average temperature minus 214 degree Celsius है जो वहाँ पर किसी भी तरह की जीवन की possibility को खतम कर देता है पर आप सोचिए कि आप किसी spacecraft में Neptune का orbit कर रहे हो पर किसी कारण से वो spacecraft Neptune की तरफ जाने लगे तो क्या होगा जाना है तो इस वीडियो को अंतक देखिए और सेफ रहने के लिए नीचे वाले red button को दबाएं और साथ ही में bell को भी प्रेस करें अगर आपने यह कर दिया तो चलिए शुरू करते हैं तो जैसे मैंने आपको बताया कि आपका spacecraft किसी कारण से Neptune की तरफ जा रहा हो तो आप Neptune ग्रह के अदबुत द्रिश्यों को देखेंगे और उसकी surface पर मौजूद विशालकाय तुफानों को अपने नीचे से गुजरते देखोगे आप Neptune की surface की तरफ उसी speed से उत्रोगे जिस speed से आप प्रिथवी की surface की तरफ उत्रोगे क्योंकि Neptune की gravity प्रिथवी से केवल 14% ही stronger है सूर्य से इतनी दूरी के कारण बहुत कम रोशनी सोर्यमंडल के इस भाग तक पहुँचती है वो देखने में ऐसी लगती है जैसी प्रिथवी पर एक dim twilight आप पहले Neptune के काफे सफेद cirrus cloud के बीच से गुजरोगे जहां पर atmospheric pressure 0.5 atmosphere होगा जो प्रिथवी के sea level के atmospheric pressure का half होगा इस उचाई पर यह area काफी ठंडा है जो की minus 200 degree Celsius के temperature तक गिर जाता है जब आप Neptune के अंदर 30 mile तक परवेश करोगे तो आप ammonia और hydrogen sulfide के clouds के deck में परवेश करोगे जहां atmospheric pressure 5 ATM के पास होगा इन clouds की speed प्रिथवी पर sound की speed से भी काफी जादा है जिसे वहाँ पर चलने वाली हवाई हमारे solar system में सबसे तेज हैं जो की लगभग 1500 mile पर आर की speed तक पहुँच जाती हैं पर आप अपने science fiction वाले space suit के कारण steady रहकर आप Neptune की तरफ उतरोगे Neptune के thick clouds और सूर्य से दूरी होने के कारण रोशनी इस गहराई तक नहीं पहुँच पाती जिसके कारण आप अपने आपको गहरे अंधेरे में पाओगे अंधेरे के कारण यह area बहुत ठंडा है हो सकता है कि आप अपने आपको अकेला महसूस करें काफी समय की इस उतराई के बाद आप Neptune के 100 miles अंदर होगे उन तुफानों को पैदा करते हैं जिन तुफानों को आपने अपने सफर के शुरुवाती चरन में देखा था तो जैसे ही clouds की stage को आप cross करेंगे तो atmospheric pressure 50 atm तक बढ़ जाएगा और तापमान लगभग 26 degree के पास होगा आप अपने high tech science fiction वाले helmet से अपने around सब कुछ देख पाओगे लेकिन आप जल्दी ही महसूस करोगे कि जो clouds की layer थी वो आपके adventure का आसान हिस्सा थी जैसे ही आप ice clouds के नीचे से गुजरोगे तो pressure काफी जादा बढ़ जाएगा और तापमान लगभग 1000 degree Celsius तक पहुँच जाएगा लेकिन आपके science fiction वाले suit के कारण आपको यह कुछ भी महसूस नहीं होगा तो आप Neptune के और अंदर की तरफ जाते रहोगे तो काफी समय तक Neptune में उतरने के बाद आप Neptune के 4000 miles अंदर होगे और Neptune की mysterious mental layer में होगे जहां पर आपके science fiction वाले suit को 10,000 atmospheric pressure का सामना करना पड़ेगा और इसके साथ ही वहाँ के 4000 degree Celsius के तापमान का भी सामना करना पड़ेगा यह अजीब superheated परत पानी, methane और ammonia ice से बनी है जो काफी जादा pressure होने के कारण dense hot fluid में बदल जाती है इस extreme pressure के कारण carbon atoms भी crystallize हो जाएंगे जिसे diamonds बन सकते हैं लेकिन आप अपने science fiction वाले suit और helmet से well protected होंगे और आप Neptune के और अंदर की तरफ बढ़ते रहोगे तो आपके around in diamonds की rain होने लगेगी और बाद में वो slowly liquid mental में sink होने लगेंगे इस थिक reason में लंबे समय तक डूबने के बाद pressure और temperature drastically increase करेगा जो आपके इस adventure को end करेगा Neptune में हजारों miles की गहराई पर आप Neptune की core पर खड़े होगे जो मास में पृत्वी के जितनी ही है यह layer rock, iron और exotic ice से बनी है इसके साथ साथ इस पर एक diamond की layer भी है आप इस reason में first जाओगे और आगे move नहीं कर पाओगे आप अपने उस science fiction वाले suit के साथ अपने बाकी की जीवन को वहाँ पर आगे बढ़ने की होड में ही बरबाद कर दोगे तो इसी के साथ हम आज की इस वीडियो को end करते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को like और share जरूर करें और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें मिलते हैं एक नए एपिसोड में एक नए topic के साथ तब तक के लिए नमस्कार